आ रही आवाज़? ठीक है तो चलते स्टार्ट करते हैं, थोड़ी स्पीड में रहने हैं, ठीक है ना? क्वेश्चन लगभग कॉमन आपको देखने को मिलेंगे। चलिए आपका पहला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस आधुनिक भारतीय भाषा का विकास मगधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है? मगधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है, बताना है आपको। बताइए भाई तो आपका मगधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है, आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर आपका मराठी, जिसका जवाब यहाँ पर सी आ रहा है, बिल्कुल सही है, क्योंकि आपके मगधी अपभ्रंश में आपकी जो बिहारी हिंदी आती है, अर्थात बिहारी और कह सकते हैं बंगली भी आती है, उड़िया भी आ जाएगी, ठीक है, ये आपके मगधी अपभ्रंश में, लेकिन मराठी आपकी ये आपकी नहीं आती है, ठीक है ना, मराठी आपके इसमें से नहीं बल्कि ये महाराष्ट्री के अंतर्गत आती है, तो इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला जवाब दीजिए कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी कौन सी है? अशुद्ध वर्तनी आपसे पूछा है और यहाँ पर देखते हैं कि इसका जवाब कौन बच्चा सही कर पा रहा है। यहाँ पर दिया है आपका, देखो नभमंडल दिया है और यही आपका गलती है, तो जिसका जवाब ए है बिल्कुल सही है। नभमंडल नहीं होता है, नभोमंडल होता है। क्या होता है भाई? नभोमंडल होता है। इस प्रकार से ये आपका सही हो जाएगा। वहीं पर निर्वाण, अंतःपुर, विषाद ये आपके तीनों सही थे, आपका नभमंडल नहीं, यहाँ पर नभोमंडल होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए, सूर्योदय का संधि विच्छेद क्या होगा? सूर्योदय का संधि विच्छेद क्या होगा? तो क्या हो जाएगा भाई? सूर्य धन उदय। क्या बनेगा? सूर्य धन उदय बनेगा, बिल्कुल सही जवाब है, सभी का जवाब यहाँ पर आ रहा है और राइट आंसर आपका बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, आपका सूर्य धन उदय हो जाएगा, जो कि कह सकते हैं आपका ये आपकी कौन सी संधि हो जाएगी? गुण संधि हो जाएगी। क्या हो जाएगी? गुण संधि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि चा वर्ग का उच्चारण मुंह से किस भाग से होता है? आप लोग जब जब बोलते हैं चा छा जा झा बोलते हैं तो चा के अंतर्गत क्या होता है? आपकी जो जीभ होती है वो आपके तालु को स्पर्श करती है, ठीक है, किसको करती है? तालु को स्पर्श करती है। इस कारण से चा वर्ग जो हो जाएगा वो आपके तालु के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, जिसका जवाब ए आ रहा है बिल्कुल सही है, आपके तालु के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, यहाँ पर जो टूटी हुई आपकी कह सकते हैं ये आपके वर्ण हैं, इनको अगर हम जोड़ा जाए तो ये आपका बनेगा, क्या बनेगा? पाँच का जवाब दीजिए यहाँ पर, देखते हैं कि इसका सही जवाब आपका क्या बनेगा। तो यहाँ पर आपका देखिए, इसमें अगर दा को इसमें जोड़ेंगे तो ये पूरा का पूरा बन जाएगा, ठीक है ना, और के और ये जो आपका बनता है आपका अच्छा बनता है, इस प्रकार से जिसका जवाब सी है बिल्कुल सही है, दक्ष बनेगा। क्या बनेगा? दक्ष। तो ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। गायक में कौन सी संधि है? गायक में कौन सी संधि है बताइए यहाँ पर गायक। तो गायक को अगर हम तोड़ेंगे तो आपका बनेगा गय धन अक। क्या बनेगा? गय धन अक बनेगा, जो कि एक अयादि संधि है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, जिसका जवाब बी आ रहा है बिल्कुल सही है, गायक में आपकी आयादि संधि है। वेरी गुड, सभी को सही, बढ़िया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है और यहाँ पर आपकी शुद्ध वर्तनी आपकी कौन सी है देख लीजिए, चारों ऑप्शन में आपको यहाँ पर आ, कह सकते हैं देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर दिया है हस्ताक्षेप, तो भाई हस्ताक्षेप नहीं होता है, हस्तक्षेप होता है, बड़ा ता नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर बड़ा ता नहीं होगा, हस्तक्षेप होता है। तो इस प्रकार से तो कह सकते हैं ये तो आपका गलत है। निरोग दिया है, बल्कि निरोग नहीं निरोग होता है, बड़ी नहीं होती है, ये भी आपका गलत है। निष्पक्ष, यहाँ पर आपका जो सही है वो आपका निष्पक्ष बिल्कुल सही है, ठीक है। और यहाँ पर दिया अच्छोहिणी, अच्छोहिणी नहीं होते, अच्छौहिणी होता है, अ की मात्रा होती है यहाँ पर। तो इस प्रकार से राइट आंसर जो था वो आपका यहाँ पर था सी नंबर, तो जिसका जवाब यहाँ पर सी आया है बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है वा का उच्चारण स्थान क्या है? वा का उच्चारण स्थान तो वा का उच्चारण स्थान क्या होता है भाई? ये होता है आपका दंतोष्ठ होता है। क्या होता है? दंतोष्ठ, अर्थात वा का उच्चारण दांत और ओष्ठ के संयोग से मिलकर बनता है। इस प्रकार से राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। तो जिसका जवाब यहाँ पर ए आ रहा है, उनका सभी का जवाब आपका सही हो जाएगा, ए नंबर दंतोष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में विराम चिन्ह का प्रयोग त्रुटिपूर्ण है? विराम चिन्ह का प्रयोग जो आपका है वो आपका त्रुटिपूर्ण है, वो किस पर आपको बताना है। तो देखिए कह रहा है तुम जा रहे हो, तुम जा रहे हो, बिल्कुल सही है भाई, विराम चिन्ह आपका जो है पूर्ण विराम है। मोहन, फिर कह रहे कॉमा, अब तुम घर जा सकते हो, ये भी सही आपका है। हे यूसर, इसमें ये भी लगा, ये भी सही है। आप शायद पटना के रहने वाले, ये आपका गलती है। अब गलती क्या है आपको बता दें कि जहां पर शायद होता है वहां पर आपका प्रश्नवाचक चिन्ह लगा होना चाहिए। तो यहाँ पर आपका आंसर आपका हो जाएगा डी, यहाँ पर शायद के साथ प्रश्नवाचक चिन्ह का होना उचित होना चाहिए था, ठीक है। तो आंसर आपका डी हो जाएगा। तो जिसका जवाब डी आया है उसका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूह संज्ञा नहीं है? यहाँ पर आपसे पूछा है संज्ञा नहीं है, दस का आप जवाब दीजिए यहाँ पर। तो भाई यहाँ पर देखिए संज्ञा आपका जो नहीं है कौन नहीं है, तो वही गुच्छा। तो गुच्छा में आपको पता है समूहवाचक संज्ञा होती है, कुंज में भी होती है, मंडल में होती है, लेकिन मकान में यहाँ पर समूहवाचक संज्ञा आपकी कह सकते नहीं है। मकान आपकी आती है जातिवाचक संज्ञा में। किसमें आता है? जातिवाचक संज्ञा में। तो जिसका जवाब सी आया है बिल्कुल सही है, मकान में जातिवाचक संज्ञा होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया है जो कि आपका पद्यांश दिया है, और पद्यांश को हम स्किप करते हैं और ग्यारह से तेरह तक आपके हम यहाँ पर नंबर तीन जो आपके थे इनको हमने दे दिया। स्टार्ट करते हैं आपके चौदह नंबर से, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हैं, थोड़ी स्पीड में हम लोग रहेंगे, ठीक है। आप लोग भी प्रयास करिए कि जिस टॉपिक में तुमको दिक्कत होती है उसको पढ़िए, फिर टेस्ट दीजिए तो ज़्यादा आनंद आएगा, ज़्यादा अच्छे नंबर आएंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। फिर आपसे शब्दों के संख्याबोधक विकारी रूप का नाम बताइए। शब्दों के संख्याबोधक विकारी रूप का यहाँ पर बताना है। तो देखो संख्याबोधक, और संख्या किसमें हो सकती है? वचन में, क्योंकि एक वचन बहुवचन, तो इसी से पता चलता है ना संख्या एक वचन है कि बहुवचन है। तो ये विकार आपका हो जाएगा वचन में। तो जिसका जवाब यहाँ पर बी आ रहा है बिल्कुल सही है, संख्या बोधक विकारी रूप जो आपका है वो आपका वचन है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुर्तगाली भाषा का है? कौन सा आपका यहाँ पर शब्द पुर्तगाली भाषा का है? पंद्रह का जवाब दीजिए यहाँ पर, और पंद्रह का ऑप्शन राइट जो आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट। ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, चाबी। तो जिसका जवाब यहाँ पर बी आ रहा है बिल्कुल सही है। जो चाबी है ये आपका पुर्तगाली है। देखिए पुर्तगाली में और भी रट लीजिए, जैसे चाबी हो गया, बाल्टी हो गया, फीता हो गया, अलमारी हो गया, अनानास, ये जो आपके होते हैं ये आपके चाबी कह सकते हैं, ये आपके पुर्तगाली में होगा, ठीक है। और वहीं पर देखा जाए बहादुर, तो बहादुर आपका होता है तुर्की भाषा का, ठीक है। लिफाफा की बात करें तो लिफाफा होता है अरबी भाषा का, और अगर बात करें चश्मा तो चश्मा होता है आपके फारसी भाषा का। समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है तुम्हें राम के आने तक परीक्षा कर, प्रतीक्षा करनी होगी, इस वाक्य में तक कौन सा निपात है? यहाँ पर तक जो आपका है वो कौन सा निपात है? तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी। इस वाक्य में जो निपात है कौन सा है? तो यहाँ पर कह सकते हैं कि एक तक मतलब इसलिए लगा दिया गया है कि उसमें एक सीमा बोधक, अर्थात कह सकते हैं एक समय सीमा रख दी है, जब तक वो आएँगे नहीं तब तक आपको परीक्षा करने का, अर्थात सीमा बोधक हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपसे, जिस सर्वनाम से किसी निश्चित वस्तु का बोध न हो उसे कहा जाता है। तो भाई जिस सर्वनाम से किसी निश्चित वस्तु का बोध न हो उसे क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं ऑप्शन राइट। यहाँ पर क्या जवाब हो जाएगा भाई? ऑप्शन आपका सी अनिश्चयवाचक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनिश्चयवाचक हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। तो यहाँ पर जिसका जवाब आपका सी आया बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण पदबंध है? निम्न में से कौन सा विशेषण पदबंध है? आपको विशेषण आपको यहाँ पर छांट के बताना है, विशेषण पदबंध। तो विशेषण पदबंध यहाँ पर कौन है? देखिए भाई, तो यहाँ पर कह सकते हैं रात को पहरा देने वाला, चाँद से प्यारा। यहाँ पर प्यारा कह सकते हैं कि जो आपका विशेषण पदबंध है वो आपका बी हो जाएगा, चाँद से भी प्यारा। यहाँ पर ये जो आपका है ये आपका कह सकते हैं आपका विशेषण पदबंध है। देखिए किसी संज्ञा की विशेषता बताने वाला पदबंध ही आपका विशेषण पदबंध होता है, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो चाँद आपको कह सकते हैं चाँद की विशेषता बता रहा है, चाँद से भी प्यारा। तो यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा आपसे, श्याम ने राम से पत्र, श्याम ने राम से पत्र, इसमें आपको रिक्त स्थान भरना है। तो क्या आ, मतलब पढ़ना क्रिया का रूप प्रयोग होगा, अर्थात यहाँ पर पढ़ना क्रिया का क्या होगा? तो यहाँ पर श्याम ने राम से पत्र पढ़वाया, क्या हो जाएगा? पढ़वाया। तो ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से किस शब्द में स्त्री प्रत्यय आइन का प्रयोग नहीं किया गया है? आइन का प्रयोग नहीं किया गया है तो भाई कहाँ नहीं किया गया है बताइए। यहाँ पर आइन, आइन, यहाँ पर देखो ऑप्शन राइट आपका बीस का हो जाएगा सी, आपके सेठानी में। सेठानी में भैया आपके यहाँ पर आइन का प्रयोग आपका नहीं हुआ है, समझ में आ गया ना। यहाँ पर आनी का प्रयोग हुआ है, किसका? आनी का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है वाग युद्ध में तत्पुरुष समास का कौन सा भेद हो जाएगा? वाग युद्ध, तो वाग युद्ध को अगर तोड़ेंगे तो आपका बनेगा क्या भैया? तो वाग युद्ध अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं बन जाएगा वाक से युद्ध। क्या बनेगा? वाक से युद्ध। तो इसमें आपका जो बनेगा वो आपका करण तत्पुरुष समास बनेगा। क्या बनेगा? करण तत्पुरुष समास बनेगा, जो कि ऑप्शन रेट आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा। तो जिसका जवाब यहाँ पर ए आ रहा है बिल्कुल सही है आपका करण तत्पुरुष समास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि क्रिया का वह रूप जिससे वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध होता है कहा जाता है। यहाँ पर देखो कर्ता पूछा है आपसे, तो क्रिया का वह रूपांतरण जिससे वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं भैया? तो कर्ता अर्थात कह सकते हैं ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। यहाँ पर आपका कृत्यवाच्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कृत्यवाच्य हो जाएगा। तो जिसका जवाब बी आ रहा है बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपका कृत्यवाच्य सही हो जाएगा, ठीक है ना। हमने आपको बताया था कृत्यवाच्य, कर्मवाच्य और आपका भाववाच्य। नेक्स्ट आपसे, उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है, यहाँ पर कुशाग्र कौन सा विशेषण है? कुशाग्र कौन सा विशेषण है? तो इसका जवाब दीजिए, सभी लोग मिलकर दे दीजिए जवाब, साथ में दीजिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो कुशाग्र एक कह सकते हैं गुण की विशेषता बता रहा है, अर्थात यहाँ पर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण, ठीक है, कुशाग्र अर्थात उसकी गुणवत्ता को बता रहा है कि व्यक्ति की वस्तु के गुण, दोष, रंग, आकार आदि की जो स्थिति होती है उसे गुणवाचक बोलते हैं। तो ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। अगला है पंकज किस प्रकार का शब्द है? पंकज किस प्रकार का शब्द है? तो भाई पंकज, पंकज यहाँ पर आपका जो हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सी हो जाएगा योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ शब्द क्या होता है? जो एक विशेष अर्थ प्रकट करता है, पंकज अर्थात जैसे कमल है ना, इसका क्या होता है? कमल होता है ना। तो इस प्रकार ये विशेष अर्थ जो निकालना है यहाँ पर आपका हो जाएगा योग रूढ़ शब्द हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह बताइए। अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह बताना है। बताइए भाई, हमने आपको बताया था कि आठ आपके कह सकते हैं विभक्ति चिन्ह होते हैं और आठ रट लीजिए तो एक नंबर आपको तो मिल ही जाएगा, है ना। तो ऑप्शन राइट आपका अधिकरण कारक अधिकरण में है ना, क्या होता है? अधिकरण में या कह सकते हैं पर, तो ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कह आपसे वह आया हो इस वाक्य में वर्तमान काल का कौन सा रूप है? वह आया हो इस वाक्य में वर्तमान काल का कौन सा है? वह आया हो, ठीक है, तो यहाँ पर कह सकते हैं कि वह आया हो, यहाँ पर देखो ऑप्शन राइट हो जाएगा सी संभाव्य वर्तमान काल होगा, ठीक है। संदिग्ध में आपका देखो शायद लगा होता है, बल्कि शायद तो है नहीं है, इसका अर्थ संदिग्ध तो होगा नहीं, ठीक है, यहाँ पर संभाव्य हो जाएगा। कह सकते हैं कि जिससे वर्तमान काल में काम के पूरा होने की संभावना रही, संभावना रहती हो, उसे हम लोग संभाव्य वर्तमान कहते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए अगला बताइए, निम्नलिखित शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन कीजिए। आपका शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन करना है। अंबुज और अंबुद, अंबुज का मतलब क्या होता है और अंबुद का मतलब क्या होता है? हमने बहुत बार आपको बताया, बहुत बच्चे गलती करते हैं और वो लोग अंबुज और अंबुद में बहुत कंफ्यूज रहते हैं। तो यहाँ पर अंबुज का जो अर्थ हो जाएगा वो आपका हो जाएगा क्या? अंबुज मतलब कमल और अंबुद मतलब आपका बादल। देखो दा है यहाँ पर और बादल में भी दा है, और जा शब्द जहाँ भी हो वो पानी से रिलेट करता है और कमल आपके पानी में होता है, तो इसे अब याद रहेगा, अंबुज हो जाएगा कमल और अंबुद हो जाएगा बादल, ठीक है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा अविकारी शब्द है? अविकारी शब्द जिसका हम लोग विकार नहीं कर सकते हैं, तो भाई किसका विकार नहीं कर सकते हैं यहाँ पर? तो 28 का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर आपका अव्यय। तो भाई अव्यय का हम लोग विकारी कर ही नहीं सकते हैं, है ना, जैसे यह है वह है, मतलब यहाँ वहाँ जहाँ, इनका हम विकार कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं ना, तो इसे हम बोलेंगे, बोलेंगे अव्यय। नेक्स्ट आपसे कि निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रा उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? प्रा उपसर्ग आपसे पूछा है और प्रा उपसर्ग का प्रयोग जो नहीं हुआ है वो किसमें नहीं हुआ है, बताइए भाई। यहाँ पर आपका जो हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका दिया है डी नंबर। देखो प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष में जो आपका है इसे तोड़ेंगे तो आपका प्रति निकलेगा उपसर्ग, क्या निकलेगा? प्रति उपसर्ग निकलेगा। इस प्रकार से आपके डी नंबर में प्रति उपसर्ग है, ना कि प्रा उपसर्ग है। ऑप्शन राइट आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। तो जिसका जवाब डी आया बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है? लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय जो आपका है वो आपका कौन सा है? लुटेरा, एरा, एरा क्या निकलना है? एरा निकलना है। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा एरा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि कुछ लड़के खेल रहे हैं, कुछ लड़के खेल रहे हैं, इस वाक्य में प्रयुक्त कुछ किस प्रकार का विशेषण है? कुछ लड़के खेल रहे हैं, इस वाक्य में जो प्रयुक्त कुछ है वो किस प्रकार का विशेषण है?
देखिए कुछ लड़के में यहाँ पर कह सकते हैं परिमाण बोधक नहीं कह सकते हैं, ना ही हम लोग गुणवाचक कह सकते हैं। अब सार्वनामिक में, सार्वनामिक में क्या होता है, यह हुआ होता है, तो सिंपल सी बात है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, संख्यावाचक विशेषण, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है, इस वाक्य में जो कल आया था कौन सा उपवाक्य है? तो भैया जो कल आया था कौन सा उपवाक्य है? तो ये कहीं ना कहीं सकते, कह सकते हैं एक दूसरे से आश्रित हो रहा है, और जब आश्रित उपवाक्य होता है वो विशेषण की तरह प्रयोग किया जाता है, तो इसलिए इसे हम लोग कहेंगे क्या, ऑप्शन राइट आपका ये विशेषण उपयोग उप, उपवाक्य कहेंगे। ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा विशेषण उपवाक्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपसे कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य का चयन करना है और यहाँ पर देखना है आपकी अशुद्धि इसमें किसमें आपकी है अशुद्ध वाक्य। तो यहाँ पर देखा जाए कि इसमें वास्तव में के स्थान पर वस्तुता का प्रयोग होना चाहिए किसमें, आपके ऑप्शन बी में। देखिए बी नंबर आपका दिया है वास्तव में वह बड़ा आदमी है, वास्तव में वह बड़ा आदमी है। यहाँ पर वास्तव के स्थान पर अगर देखा जाए वस्तुता का प्रयोग होना उचित हो जाएगा, वस्तुता वह बड़ा आदमी है, यहाँ पर आपका भरा जाएगा वस्तुता वह बड़ा आदमी है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पर बी, ये गलती आपकी थी, समझ गए ना, वस्तुता आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा आपसे यदि इस रोग को आरंभ में ही काबू ना किया गया, किया गया तो यह क्या हो सकता है, क्या हो सकता है भैया, हमने बहुत बार आपको पढ़ाया है, ये संक्रामक हो सकता है। क्या हो सकता है भैया, ये संक्रामक हो सकता है। तो चौंतीस का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, संक्रामक हो जाएगा, ठीक है, संक्रामक। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, अगर आपसे एफिडेविट का हिंदू अनुवाद बताइए।
अब आपको हमने बताया हमेशा कि एफिडेविट का हिंदी अनुवाद होता है शपथ पत्र। क्या ऑप्शन डी हो जाएगा, शपथ पत्र हो जाएगा। लगभग तीन चार आपकी मीनिंग होती है जो बार बार आपकी पूछी जाती है। चलिए
चलिए यहाँ पर आपका 36 नंबर जो कि आपको मिलान करने के लिए है, लगभग सभी प्रैक्टिस सेट में आपको मिलान करने के लिए देखने को मिलता है, तो 36 वाला हम स्किप कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग सॉल्व कर लेते हैं। सैंतीस जवाब दीजिए कि निम्नलिखित में से बेमेल शब्द का चयन करना है, बेमेल शब्द आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर बेमेल है। भाई सैंतीस का जवाब दीजिए। तो सैंतीस का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा। चलिए तो राइट आंसर यहाँ पर आने शुरू हो गए हैं और राइट आंसर आपका हो जाएगा बी। यहाँ पर दिया है नागर, क्या दिया है भाई सैंतीस में क्या दिया है नागर। देखिए कि नागर है, जबकि आभूषण, जेवर व अलंकार ये आपके समानार्थी हैं, समझ में आ गया होगा, तो ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से वह विकल्प पर्यायवाची शब्दों की दृष्टि से असंगत है। यहाँ पर आपकी पर्यायवाची जो शब्द है वो दृष्टि देखा जाए तो आपकी असंगत है, तो आपकी कौन सा असंगत है, अड़तीस का जवाब दीजिए। तो भाई अड़तीस में यहाँ पर देखते हैं तो आपका दिया है आपका देखिए सी नंबर, अंबर शब्द कपड़ा का पर्यायवाची शब्द है, जबकि मयूख, रश्मि एवं प्रभा ये किरण के पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो शब्दों की दृष्टि से असंगत है वो आपका सी वाला वाला हो जाएगा, ठीक है ना, समझ में आ गया ना। हमने आपको बताया क्या कि यहाँ पर अंबर शब्द जो आपका है वो आपका कपड़ा है और अदर तो आपको दिख ही रहे हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास विग्रह पद है। युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह पद है।
उनतालीस जवाब क्या हो जाएगा? उनतालीस का ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा युधिष्ठिर। क्या होता है भैया? युधिष्ठिर होता है। और हमने बताया था युधिष्ठिर में हमेशा आपका होता है अलुक तत्पुरुष समास होता है, ठीक है, अलुक तत्पुरुष। और जब तत्पुरुष समास में पूर्व पद की व्यक्ति का लोप ना हो उसे अलुक तत्पुरुष समास कहते हैं। रट लीजिएगा, युधिष्ठिर वाले में अलुक तत्पुरुष समास होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि निम्नलिखित रचनाओं को उनके साहित्य विधा के साथ सुमेलित करके सही उत्तर आपको चिन्हित करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको इस प्रकार से आपको क्वेश्चन आपको दिया गया है, ठीक है। तो निर्मला क्या है? निर्मला आपका उपन्यास है। निर्मला क्या है भाई? आपका उपन्यास है। चीता के फूल, तो चीता के फूल आपके ये निबंध है। क्या भैया? ये आपका निबंध है। वरदान क्या है? तो वरदान एक कहानी है, ठीक है। वरदान एक क्या है? आपकी कहानी है। और आपके कह सकते हैं भारत दुर्दशा एक नाटक है, ठीक है। तो इसका हो जाएगा ये, अर्थात चार तीन दो एक, चार तीन दो एक कोई ऑप्शन होगा, चार तीन दो एक, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपसे यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द युग्म असंगत है? कौन सा विलोम शब्द युग्म असंगत है यहाँ पर? इकतालीस का जवाब दीजिए भाई। तो इकतालीस का ऑप्शन राइट यहाँ पर देखते हैं, ज्योति का विलोम शब्द आपका तम है, प्रकाश का विलोम शब्द अंधकार होता है, शेष आपका देखिए ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। यहाँ पर आपका जो असंगत है वो आपका ये वाला है, सहयोगी का प्रतियोगी, उद्धत का विनीत, कायर का निडर और ज्योति, ज्योत का दिया है आपका प्रकाश, और ज्योत का जो विलोम होता है वो आपका तम होता है। क्या होता है भाई? तम होता है, ना कि प्रकाश होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका डी यहाँ पर गलत था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प त्रुटिपूर्ण है? त्रुटिपूर्ण है, यहाँ पर देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या आप देते हैं। तो यहाँ पर आपका देखते हैं, कह रहा है आपसे जिसके आने की तिथि मालूम ना हो उसे अतिथि कहते हैं, बिल्कुल सही है। जिसके हृदय में दया नहीं है उसे निर्दय बोलते हैं। जिसकी चिंता नहीं हो सकती है उसे बोलता है चिंता रहित, जबकि ये जवाब गलत है, ठीक है। उसे बोलते हैं अचिंतनीय बोलते हैं या अचिंत बोलते हैं, अचिंतनीय बोलते हैं या अचिंत बोलते हैं। तो इस प्रकार आपका यहाँ पर भरा जाएगा अचिंतनीय, या कह सकते हैं अचिंत भर दिया जाएगा। समझ में आ गया? तो सी वाला यहाँ पर त्रुटिपूर्ण था। नेक्स्ट कह रहा आपसे नवल सुंदर श्याम शरीर की सजद सी नीरद सी कल क्रांति, इसमें से आपका कौन सा अलंकार है? यहाँ पर भैया हमने कुछ पॉइंट आपको बताया था कि किसी भी शब्द के बाद में डैश करके सी लगे तो वहाँ पर आपका उपमा अलंकार होता है, ठीक है। तो ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, जिसका जवाब ए आया बिल्कुल सही है। यहाँ क्रांति उपमेय है, नीरद उपमान है, सी समानता है, वाचक पद और कल जो आपका है वो समान धर्म है, अर्थात उपमा अलंकार में समान धर्म, स्वभाव, गुण या शोभा के आधार पर ही एक वस्तु की तुलना दूसरी वस्तु से की जाती है। समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट आपसे छंद से संबंधित गणों की संख्या कितनी होती है? तो छंद से संबंधित गणों की जो संख्या होती है वो आपकी कितनी होती है भैया? तो आती है कितनी? बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, आठ होती है। कितनी होती है? आठ होती है, ठीक है। तो ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? तो भैया पृथ्वीराज रासो कई बार आपसे पढ़ने को देखने को मिला होगा। पृथ्वीराज रासो, तो पृथ्वीराज रासो आपकी है आदिकाल की रचना, ठीक है। किसकी है? आदिकाल की। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। तो जिसका जवाब यहाँ पर सी आया है आपका बिल्कुल सही है, और यह हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनेकार्थक शब्द नहीं है? कौन सा अनेकार्थक शब्द यहाँ पर आपका नहीं है? छियालीस का जवाब देना है। और यहाँ पर आपका देखते हैं जवाब आपका क्या आ रहा है, अनेकार्थक। यहाँ पर बी हो जाएगा पाप, ठीक है, क्या हो जाएगा भैया? यहाँ पर बी हो जाएगा पाप। पाप कह सकते हैं कि आपका अनेकार्थक शब्द नहीं है। वहीं पर देखा जाए कि नैतिक नियमों का उल्लंघन पाप है, ठीक है। खग, पक्षी, तारा आज मतलब आपके सबके होते हैं, लेकिन इसके आपके नहीं है। नेक्स्ट आपसे वलय शब्द का अर्थ चिन्हित कीजिए। चलिए जवाब दीजिए, वलय का मतलब क्या होता है? बताइए भाई, वलय का मतलब क्या होता है? सैंतालीस का जवाब क्या हो जाएगा? तो सैंतालीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, गोलाकार घेरा। क्या होता है भैया? गोलाकार घेरा होता है, याद रखिएगा, दूसरा कुछ मत लगा देना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि त्रुटिपूर्ण विकल्प की पहचान कीजिए। त्रुटिपूर्ण विकल्प की पहचान करना है यहाँ पर, और देखते हैं यहाँ पर श्रृंगार जो आपका रस, रस है इसका रति होता है। रौद्र रस का भाई दिया हरास जो कि गलत है। रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध होता है। क्या होता है भैया? रौद्र रस का स्थायी भाव आपका क्रोध होता है। इस प्रकार से ये आपका गलत था। वीर रस का उत्साह होता है, बीभत्स का जुगुप्सा होता है। इस प्रकार के आपके सभी सही है, लेकिन ये वाला आपका बी गलत है। रौद्र रस का आपका हरास नहीं होता है, रौद्र रस क्या होता है? क्रोध होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपसे बैल ना कूदे कूदे तंगी कहावत का अर्थ बताइए। बैल ना कूदे कूदे तंगी का आपका जो कहावत का अर्थ है क्या हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा भैया? जवाब दीजिए बिल्कुल फटाफट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सी, स्वामी के बल पर सेवक का साहस, ठीक है। ऑप्शन सी, स्वामी के बल पर सेवक का साहस हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे वाक्य के त्रुटिपूर्ण भाग का चयन कीजिए, यदि कोई त्रुटि ना हो तो भाग आपको डी को चिन्हित करना है। देखते हैं यहाँ पर आपका क्या गलती है, क्या गलती आपकी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हैं दिया है धनवान को व्यर्थ बेकार में सहायता देकर कोई लाभ ना होगा। तो भाई आपको 50 में आपको देखने को मिल रहा है बी नंबर में क्या मिल रहा है कि धनवान को व्यर्थ बेकार, तो बेकार और व्यर्थ दो जगह एक जगह आ गया तो इसका बेकार आपको हटा दीजिए तो बन जाएगा धनवान को व्यर्थ में सहायता देकर कोई लाभ ना होगा। तो इस प्रकार से बेकार शब्द आपका यहाँ पर गलत था, अर्थात ये कैसे एक्स्ट्रा था, इस प्रकार से आपका बी वाला यहाँ पर त्रुटिपूर्ण था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि निम्नलिखित में से किस शब्द में ता प्रत्यय नहीं लगा है, और ता प्रत्यय जो आपका नहीं लगा है उसमें देखते हैं नहीं लगा है, दिख गया होगा बिल्कुल ऑप्शन राइट आपका बी है। यहाँ पर मनुष्यत्व, मनुष्यत्व यहाँ पर तो आप कह सकते हैं बड़ा ता प्रत्यय आपका नहीं लगा, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे क्लेश का सही विशेषण शब्द क्या होगा? क्लेश का सही विशेषण आपका जो होगा क्या हो जाएगा? बावन का ऑप्शन राइट बताइए भाई क्या हो जाएगा? बावन का ऑप्शन राइट, ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्लेश का हो जाता होता है क्लिष्ट होता है, क्या होता है? क्लिष्ट होता है। तो जिसका जवाब ए आ रहा है बिल्कुल सही है, क्लिष्ट हो जाएगा, क्लिष्ट, ठीक है। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से विशेष विशेषण शब्द युग्मों में से त्रुटिपूर्ण की पहचान कीजिए, अर्थात एक विशेष है तो दूसरा आपका विशेषण है। तो देखते हैं आपका विशेष क्या है, विशेषण क्या है भाई। तिरपन का जवाब देते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आपका देखो जो ताप है वो आपका विशेष है, सी नंबर। यहाँ पर जो ताप है यह विशेष है, और ये कह सकते हैं जिसका सही विशेषण शब्द होता है तप्त होता है, ठीक है, तप्त होता है, ये आपका हो जाएगा। अर्थात कह सकते हैं कि जो त्रुटिपूर्ण है वो आपका सी है, ताप का तप्त होता है ना कि ताप्त होता है, ठीक है, तप्त होता है, छोटा था यहाँ पर आपका बनेगा, तो इस प्रकार से सी वाला आपका त्रुटिपूर्ण था। नेक्स्ट आपसे राज दरबार में कौन सा समास है, बताइए भाई, राज दरबार में जो समास है वो आपका कौन सा समास है। चलिए चौवन का जवाब दीजिए, राज दरबार, अर्थात यहाँ पर अगर इसे हम लोग बनाएंगे तो राजा का दरबार बनेगा, क्या बनेगा, राजा का दरबार। तो इसमें आपका जो बनेगा तत्पुरुष समास, क्या हो जाएगा, तत्पुरुष समास, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, तत्पुरुष समास, क्या हो जाएगा भाई, तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे आपका दिया है पचपन, कह आपसे शीतोष्ण में कौन सा समास है, शीतोष्ण में कौन सा समास है, बताइए भाई। शीतोष्ण अर्थात यहाँ पर जाएगा शीत और उष्ण, देखिए समझिए इसको, शीतोष्ण को, शीत और उष्ण, ठीक है, शीत और उष्ण अर्थात और बन गया है जो कि आपका द्वंद्व समास है, याद रखिए इसका जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर कौन सा ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, शीतोष्ण में आपका द्वंद्व समास है, ठीक है ना, क्योंकि दोनों ही पद आपके प्रधान है। छप्पन का पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा पदबंध है, कौन सा संज्ञा पदबंध है यहाँ पर, तो भाई छप्पन का जवाब दीजिए। संज्ञा पदबंध यहाँ पर आपसे कह रहा है, आपसे क्या कह रहा है कि रात को पहरा देने वाला, यहाँ पर जो दिया है ये आपका संज्ञा पदबंध है, याद रखिए डी नंबर हो जाएगा, रात को पहरा देने वाला, अर्थात ये एक क्रम में लगाते हैं, जब क्रम में लगाएंगे तो ये आपका एक संज्ञा पदबंध बनेगा, ठीक है। तो रात को पहरा देने वाला ये आपका कह सकते हैं यहाँ पर संज्ञा पदबंध आपका हो जाएगा। समझ में आया कुछ, बता दें। देखो कह सकते हैं कि रात को पहरा देने वाला संज्ञा पदबंध है। देखो काम में लगा हुआ ये आपका विशेषण पदबंध है, और किसी न किसी तरह क्रिया विशेषण पदबंध और जो जाता रहता था ये क्रिया पदबंध है, ठीक है, समझना पड़ेगा थोड़ा सा, लेकिन आपको आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट कह आपसे सत्तावन नंबर, मैं नहीं जानता कि वह कहाँ है, मैं नहीं जानता कि वह कहाँ है, इस वाक्य में वह कहाँ है कौन सा उपवाक्य है। चलिए फिर से सत्तावन का जवाब दीजिए। तो मैं नहीं जानता कि वह कहाँ है, ये जो वाक्य है ये आपका वह कहाँ है, अर्थात ये आपका संज्ञा उपवाक्य है। क्या है भैया, ये भी आपके यहाँ पर संज्ञा उपवाक्य है। पूछा गया वह कहाँ है, वह कहाँ है, यहाँ पर ये आपका क्या है, संज्ञा उपवाक्य है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्वेश्चन आपसे कह रहा है अट्ठावन नंबर कि देश रक्षा, देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को क्या रहना चाहिए भैया, बताइए यहाँ पर जवाब दीजिए। देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को क्या रहना चाहिए यहाँ पर, तो आपका राइट आंसर आपको हो जाएगा बी नंबर, उद्धत रहना चाहिए। क्या होना चाहिए भैया, उद्धत। और उद्धत का आपको अर्थ पता हो, उद्धत का अर्थ होता है तैयार रहना, क्या होना, तैयार रहना, तो ऑप्शन यहाँ पर बना जाएगा तैयार रहना, या कह सकते हैं उद्धत भरा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है? कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। और कामायनी महाकाव्य के रचयिता है आपकी जयशंकर प्रसाद। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन जीवनी है? यहाँ पर आपको बताना है कौन जीवनी है। साठ का जवाब दीजिए भाई। तो जीवनी जो आपकी है वो आपकी कौन सी है? ये है आपकी आवारा मसीहा की जो विष्णु प्रभाकर, विष्णु प्रभाकर, प्रभाकर की कृति है। ऑप्शन आपका सी, आवारा मसीहा, ये विष्णु प्रभाकर की आपकी क्या है, कृति है। यह और यह बंगला एक कह सकते हैं उपन्यास शरद चंद्र चटर्जी की जीवन।
चलिए यहाँ पर आपका सिक्स नंबर है कि अधिकार में उपसर्ग बताइए। अधिकार में उपसर्ग, और अधिकार में उपसर्ग क्या बनेगा आपका? अधि बनेगा, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, अधि हो जाएगा, ठीक है, अधि हो जाएगा। और अगले प्रश्न को आते हैं, आपसे धार्मिक में प्रत्यय बताइए। धार्मिक में प्रत्यय, तो धार्मिक में आपका कह सकते हैं एक प्रत्यय लगाने से आपका बना है, है ना। तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पर एक प्रत्यय आपका लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर धार्मिक में, ठीक है। अगला प्रश्न है, आकर्षण का विलोम होगा। आकर्षण का विलोम, और आकर्षण का विलोम क्या होता है? क्या होता है? विकर्षण होता है। वेरी गुड, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर आठ का हो जाएगा, बी हो जाएगा, विकर्षण हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कर्षण की बात करें, कर्षण, तो कर्षण का अर्थ कह सकते हैं जोती गई जमीन होती है या कह सकते हैं हल होता है, ठीक है। वहीं पर अगर बात करें घर्षण, तो घर्षण का अर्थ होता है घिसना, ठीक है। और यहाँ अपमान है तो अपमान का जो विलोम बनता है वो आपका सम्मान होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, जानने की इच्छा के लिए एक शब्द। जानने की इच्छा, और जानने की इच्छा जो आपकी है उसे हम लोग बोलते हैं जिज्ञासा। क्या बोलते हैं उसे? जिज्ञासा बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी सही हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न को लाते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कथा का बहुवचन होगा। कथा, और भाई कथा का बहुवचन क्या हो जाएगा? यहाँ पर अगर ए प्रत्यय लगाया जाए तो ये बहुवचन बनेगा, कथाएं हो जाएगा। क्या? ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, कथाएं हो जाएगा, ठीक है, कथाएं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्न में से कौन सा वाक्य वर्तमान काल का है? यहाँ पर वर्तमान काल की पहचान करना है। वर्तमान काल की कुछ पहचान होती है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कि ता है, ती है, ये वर्तमान काल में मिलता है, जो कि ऑप्शन आपको फर्स्ट दे रहा है, मानव पढ़ता है, ठीक है। तो ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा, मानव पढ़ता है। यहाँ पर दिया है मोहन गया, और मोहन गया ये जो आपका है ये सामान्य भूतकाल है। ये कैसा है? सामान्य भूतकाल है। तो ऑप्शन आपका कह सकते हैं कि जो पूछा गया था वर्तमान काल, तो वर्तमान काल कौन है? मानव पढ़ता है। जो मोहन गया है ये आपका कैसा है? तो आपका ये आपका है सामान्य भूतकाल। सीता सो रही थी, सीता सो रही थी, तो पता नहीं वो जगी है या नहीं जगी, तो ये जो आपका है ये आपका अपूर्ण भूतकाल होगा, ठीक है। वह जाएगा, वह जाएगा, ये जो आपका है सामान्य भविष्य काल होगा, ठीक है। तो चारों ही यहाँ पर पॉइंट आप समझ गए होंगे, ठीक है। पूछा गया था वर्तमान काल और ता है, तो ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से प्रश्नवाचक चिन्ह कौन सा है? प्रश्नवाचक चिन्ह कौन सा है? और बिल्कुल ईजी है, छोटा सा बच्चा भी बता देगा, है ना। ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा, प्रश्नवाचक आपका ये है। तो यहाँ पर बताना है ये वाला जो आपका है वो किसका है, ये जो निशान बी वाला है ये किसका है? तो ये है विस्मयादिबोधक का, ठीक है, विस्मयादिबोधक का। वहीं पर बात करें ये जो आपका सी वाला दिख रहा है, ये जो आपका है इसे बोलते हैं अल्प विराम। क्या बोलते हैं इसे? अल्प विराम बोलते हैं। और अगर बात करें इस वाले पॉइंट को, ठीक है, इस वाले पॉइंट को, तो इसे बोलते हैं हम लोग अर्ध विराम बोलते हैं, ठीक है, अर्ध विराम बोलते हैं। इस प्रकार से ये प्रश्न आपका हुआ। अगला है रास्ता देखना मुहावरे का अर्थ। रास्ता देखना मुहावरे का अर्थ क्या बनेगा?
तो 113 का ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर प्रतीक्षा करना। वेरी गुड, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, प्रतीक्षा करना होता है, ठीक है, प्रतीक्षा करना। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, एक हाथ से ताली नहीं बजती लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? एक हाथ से ताली नहीं बजती है, बिल्कुल सही बात है। तो जवाब यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा कि झगड़े के लिए दोनों पक्ष जिम्मेदार होते हैं, ठीक है, ऑप्शन आपका यहाँ पर से हो जाएगा, झगड़े के लिए यहाँ पर दोनों पक्ष जिम्मेदार होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से दंत वर्ण कौन सा है? दंत वर्ण, दंत वर्ण यहाँ पर देख सकते हैं, जब हम बोलते हैं ता था दा, लेकिन यहाँ पर जो सा शब्द है, कौन सा सा शब्द है, सा शब्द भी आपके दंत के अंतर्गत आता है। वैसे आप लोग जैसे ता था दा धा बोलते हैं ना, तो इसमें जो जीभ होती है वो आपके दांत की स्पर्श करती है, लेकिन जो सा भी होता है, सा भी आपको दांत को स्पर्श करता है, जीभ स्पर्श करती है। इस कारण से जो आपका सा है ये भी आपका किसमें आएगा, दंत में आएगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से अनुनासिक वर्ण कौन सा है? अनुनासिक वर्ण आपका कौन सा है? मतलब अनुनासिक वर्ण उसे बोलते हैं जिसको बोलने में मुंह और नाक से आवाज़ दोनों से आती है, और ऐसे वर्णों को हम लोग यहाँ पर पंचमाक्षर भी बोलते हैं। तो पंचमाक्षर आप दिख रहा होगा कि जो आपका माँ है ये आपका पंचमाक्षर है और इसे अनुनासिक वर्ण भी कहा जाता है, ठीक है, और आपके ओष्ठ वाले वर्ग में ये आता है। अगला प्रश्न है कि महेंद्र का संधि विच्छेद होगा। महेंद्र का संधि विच्छेद, यहाँ पर महेंद्र का जो संधि विच्छेद बनेगा वो आपका कौन सा? तो जवाब यहाँ पर बनेगा आपका महाधन इंद्र। क्या बनेगा? महाधन इंद्र बनेगा। और अगर महाधन इंद्र बन रहा है तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं ये गुण संधि का है, क्योंकि यहाँ पर एक ही मात्रा है और एक ही मात्रा में हमने पहचान के लिए बताया था कि जहाँ अगर ये शब्द लगता है वो आपका क्या होता है, गुण संधि होता है, ठीक है। चलिए तो इस प्रकार से फर्स्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राज दरबार में कौन सा समास है? राज दरबार, और राज दरबार अर्थात कह सकते हैं कि राज दरबार राजा का दरबार, इसे अगर तोड़ते हैं तो बनेगा राजा का दरबार, और का जो होता है, का जो होता है वो आपका संबंध होता है। तो यहाँ पर आपके क्या हो जाएगा, यहाँ पर संबंध कारक विभक्ति का प्रयोग हुआ है, आता है यहाँ संबंध तत्पुरुष समास होगा, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पर बी हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। अगर तत्पुरुष समास में पूछता कौन तो आपका संबंध तत्पुरुष हो जाता, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा है यथासंभव में कौन सा समास है? यथासंभव, यहाँ पर आप देख सकते हैं यथा लग गया है, तो यथा शब्द जो आपका है ये पूर्व पद जो आपका है वो आपको कह सकते हैं इसमें प्रधान है यथा। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि ये एक अव्यय है, और जब अव्यय होते हैं तो वहाँ पर आपका पहला पद अव्यय हो गया, अर्थात आपका अव्ययी भाव समास होगा। ऑप्शन आपका यहाँ पर उन्नीस का डी हो जाएगा। ओके, चलिए अगला है, निम्न में से कौन सा शब्द विदेशी है? कौन सा शब्द विदेशी है? बीस का जवाब देना है।
और बीस का जवाब यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका मील शब्द है, मील, ठीक है, मील शब्द जो आपका है ये यहाँ पर आपका क्या है, ये आपका विदेशी है। वहीं पर जो दूरी है, दूरी एक मात्रक होता है, ठीक है, यहाँ पर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिमालय किस प्रकार की संज्ञा है? चलिए जवाब दीजिए, सभी साथी यहाँ पर जवाब देंगे। हिमालय किस प्रकार की संज्ञा है? तो जवाब यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? तो हिमालय, हिमालय आपका जवाब यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा आपका, ये व्यक्तिवाचक है। क्या है आपका? व्यक्तिवाचक। मतलब जिस शब्द से किसी एक वस्तु, व्यक्ति या स्थान आकृति का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं हिमालय, हिमालय सिर्फ एक ही है, बहुत हिमालय नहीं होते हैं, इस कारण से आपका व्यक्तिवाचक हो जाएगा। हाँ, अगर ये पर्वत का बात कर देता, पर्वत, तो पर्वत तो आपके बहुत हैं, पर्वत बहुत हो जाएंगे, तब उनको हम लोग कह सकते हैं जातिवाचक में बोल देते हैं। लेकिन यहाँ पर ये किस प्रकार की है, तो व्यक्तिवाचक, क्योंकि हिमालय आपका सिर्फ एक ही है। समझ में आ गया होगा। चलिए अगला है, निम्न में प्रश्नवाचक सर्वनाम कौन सा है? प्रश्नवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो प्रश्नवाचक आपको पता है और बच्चे बच्चों को भी पता होगा कि जहाँ पर कौन शब्द लगा हो वहाँ पर आपका प्रश्नवाचक होता है। जैसे कौन, क्या, क्यों, ऐसे शब्द मिल जाएं वहाँ पर हमेशा प्रश्नवाचक होता है। ऑप्शन आपके यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा संख्यावाचक विशेषण है? संख्यावाचक विशेषण यहाँ पर आपका कौन है? संख्यावाची में आपकी संख्या का बोध कराता है और संख्या में अगर बोध कराएगा तो यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर कैसा शब्द तो होगा नहीं, गरीब भी नहीं होगा, सफ़ेद नहीं, यहाँ पर है कुछ, है ना, कुछ शब्द जो आपका है ये संख्यावाची है, लेकिन किस प्रकार से? हमने आपको संख्यावाचक के आप कह सकते हैं कि आपको निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक, परिमाण बोधक, है ना, ये सब आपको बताए थे। तो यहाँ पर ये अनिश्चित संख्यावाची में आएगा, तो यहाँ पर तेईस का ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। चलिए अगला है, निम्न में से कौन सा हवा का पर्यायवाची नहीं है? हवा का पर्यायवाची नहीं है, चौबीस नंबर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हवा के पर्यायवाची में यहाँ पर आपका वायु, समीर और पवन ये तो होते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं सलिल, ठीक है, सलिल ये हवा का पर्यायवाची नहीं होता है, ठीक है, याद रखिएगा। ये जो होता है ये जल का पर्यायवाची होता है। किसका होता है? जल का पर्यायवाची होता है। इस कारण से ऑप्शन आपको यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? यहाँ पर शुद्ध शब्द की बात किया है और देख सकते हैं हमने आपको बहुत पढ़ाया है ऐसे टेस्ट पेपर में, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका जवाब है आपका कौन सा, यहाँ पर फर्स्ट नंबर ज्योत्सना, जो ज्योत्सना है ये आपका बिल्कुल सही है। अब बात आती है कि इसमें से अदर ऑप्शन गलती है तो क्या गलती है। देखिए यहाँ पर दिया है पुण्य, और पुण्य नहीं होता है मेरे भाई, क्या होता है उसमें, पूर्ण होता है, पूर्ण होता है इस प्रकार से, ठीक है। वहीं आपका दिया है उन्नति, तो उन्नति नहीं आपकी छोटी ती लगती है, ठीक है। क्षमा दिया है, क्षमा में आपका ये वाला छा होता है, इस कारण से कह सकते हैं ये भी तीन त्रुटि थी, फर्स्ट नंबर आपका सही था। समझ में आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? कौन सा शब्द अशुद्ध है? चलिए एक सेकंड में जवाब आना चाहिए और यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा?
तो यहाँ पर 26 का ऑप्शन बी हो जाएगा। यहाँ पर अशुद्ध देखिए जो आपका बी नंबर है ये पूज्य गलत है। हमने आपको बताया था कि पूज्य जो लिखा जाता है वो आप कह सकते हैं पूजनीय लिख सकते हैं, या आप कह सकते हैं पूज्य, पूजनीय, ऐसे आप लिखेंगे तब आपका शुद्ध माना जाएगा। ठीक है, यहाँ पर पुष्प, परिस्थिति और आपके प्रशंसा ये सही है, लेकिन पूज्य जो आपका है तो या तो पूज्य इस प्रकार से लिख दीजिए, है ना, ये मान्य हो जाएगा, या तो कह सकते हैं आपका जो पूजनीय होता है, पूजनीय इस प्रकार से लिखेंगे तो आपका शुद्ध माना जाएगा। ठीक है, लेकिन 100% शुद्ध किसको मानते हैं, इसको माना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? और स्त्रीलिंग की बात करें तो यहाँ पर कह सकते हैं कि भाषा शब्द, भाषा, भाषा कैसा नहीं है, भाषा कैसी है, है ना। तो यहाँ पर आपका जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा बी नंबर, भाषा जो आपकी है ये आपकी स्त्रीलिंग है। ठीक है, चलिए अगला है, निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा वाक्य शुद्ध है? कह रहा है मैं घर जाना है, तो क्या आपने पढ़ा है मैं घर जाना है? नहीं पढ़ा है ना। पढ़ा क्या है आपने? मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। तो ऑप्शन आपका कौन हो जाएगा यहाँ पर, जो 28 का सी आ रहा है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आदेश का अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? आदेश हमने आपको बताया था 4-5 ही आपकी कह सकते हैं ये इंग्लिश वर्ड पूछे जाते हैं हमेशा। तो यहाँ पर देखिए जो आदेश, आदेश यहाँ पर दिया, आदेश का अंग्रेजी अनुवाद क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर 29 का ऑप्शन आपका हो जाएगा फर्स्ट नंबर, ऑर्डर होता है। क्या होता है? ऑर्डर होता है अंग्रेजी अनुवाद। ठीक है, वहीं पर देख सकते हैं कि रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट जो दिया है, रिक्वेस्ट किस लिए? हम लोग निवेदन करते हैं किसी चीज़ से, है ना। वहीं पर दिया है गाइड, गाइड दिया है, तो गाइड का काम क्या होता है? इसका होता है दिग्दर्शक। ठीक है, दिग्दर्शक जो बोला था ना, गाइड कर रहे हैं, दर्शक दिखा मतलब कह सकते हैं रास्ता दिखाना, है ना, दिग्दर्शक बोलते हैं। वहीं पर आपका दिया है डायरेक्शन, डायरेक्शन जो बोलते हैं उसे बोलते हैं निर्देशन, ये कह सकते हैं संचालन बोलते हैं। चारों में आपका आंसर मिल गया है। अगला है टीचिंग का हिंदी अनुवाद। चलिए टीचिंग का हिंदी अनुवाद क्या बनेगा? तो टीचिंग का हिंदी अनुवाद होता है आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, अध्यापन होता है। क्या होता है? अध्यापन होता है। याद रखिए टीचिंग का हिंदी अनुवाद होता है अध्यापन। ठीक है, वहीं पर अगर अध्ययन की बात करें तो अध्ययन मतलब होता है स्टडी। ठीक है, स्टडी करना अध्ययन होता है। निरीक्षण, निरीक्षण मतलब क्या होता है? इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन आपका होता है इसका निरीक्षण करना। ठीक है, और शिक्षण की बात करें तो शिक्षण होता है एजुकेशनल। ठीक है, एजुकेशनल आपका होता है शिक्षण। चारों ऑप्शन कंप्लीट हुए। चलिए ब्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र बताइए। ब्रज भाषा का केंद्रीय क्षेत्र आपसे पूछा गया है और इसका क्षेत्र जो आपके होते हैं, देखिए जैसे आपका मथुरा, आगरा, अलीगढ़, बरेली, बदायूं, एटा, मैनपुरी, गुरुग्राम, भरतपुर, करौली, ये क्षेत्र जो आते हैं इसमें आते हैं। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन कौन है, सी नंबर मथुरा शब्द आपका है, ये ब्रज भाषा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। समझ में आ रहा है। चलिए यहाँ पर जो ब्रज भाषा है, ब्रज भाषा ये जो आपकी है आपकी शौरसेनी अपभ्रंश से, जो कि पश्चिमी हिंदी की उपभाषा के रूप में बहुत ही ज़्यादा आपकी विकसित है। ठीक है, अच्छा यहाँ पर जो इलाहाबाद है, इलाहाबाद, इलाहाबाद और लखनऊ, यहाँ पर कौन सी बोली जाती है? इलाहाबाद लखनऊ में जो बोली जाती है वो आपकी अवधी बोली जाती है। याद रखिए कौन सी अवधी बोली जाती है। समझ में आया ना? लेकिन जो वाराणसी है, वाराणसी, वाराणसी में जो बोली जाती है वो आपकी कौन सी? तो वाराणसी में आपकी बोली जाती है भोजपुरी। ठीक है, क्या बोलेंगे इसे? भोजपुरी बोलेंगे। समझ में आ गया? थोड़ा थोड़ा बोली जाती है, पूर्णता नहीं बोलेगी, लेकिन हम लोग लगाएंगे जो मैक्सिमम होती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि हिंदी को निम्नलिखित में से किसमें वर्गीकृत नहीं किया जाता है? किसमें वर्गीकृत नहीं किया जाता है? तो आप देख सकते हैं पहाड़ी हिंदी जो आपकी होती है, पश्चिमी हिंदी भी होती है, पूर्वी हिंदी भी होती है, लेकिन दक्षिणी हिंदी ये आपके हिंदी के वर्गीकृत में नहीं आती है, है ना। तो ऑप्शन जिसका बी आ रहा है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि अर्धशासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? अर्धशासकीय पत्र के संदर्भ में कौन सा गलत है, यहाँ पर देखना है। पहला पॉइंट किया है कि इसका स्वरूप व्यक्तिगत पत्र के समान होता है, और यहाँ पर दूसरा है कि यह पत्र अन्य पुरुषों में लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो बी नंबर आपका है ये गलत हो जाएगा कि यह पत्र अन्य पुरुष में लिखा जाता है, ये यहाँ पर आपका गलती हो जाएगी। याद रखिएगा कि जो सरकारी अर्थात किसी सरकारी अधिकारी द्वारा अन्य अधिकारी या कर्मचारी या गैर सरकारी व्यक्ति को सरकारी कार्य के संदर्भ में किसी खास मामले की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए विचार विमर्श के लिए हम लोग यहाँ पर करते हैं, तो ऐसे पत्रों को हम लोग अर्ध सरकारी पत्र कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो अभिवादन या संबोधन का विशेषण मात्र होता है, विशेष मात्र होता है। तो यहाँ पर आपको जो गलती है वो आपके बी यहाँ पर कह सकते हैं कि यह पत्र अन्य पुरुषों में लिखा जाता है, ये यहाँ पर आपका गलत है। ठीक है, ये आपका गलत है। अगला प्रश्न यहाँ पर है कि निम्न में से कौन सा वर्ण घोष है? हमने आपको घोष भी बताया था, बताया था घोष बताया था। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर घोष कौन सा है, तो जैसे कि हमने बताया था का, खा, गा, घा और अंगा, तो जो घोष होते हैं वो आपके तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण होते हैं। इसमें से आप देख सकते हैं जो आपका डी नंबर आपका गा है, ये यहाँ पर आपका घोष कहलाएगा। साथ में इसमें घोष में कौन कौन से आते हैं, घोष में क्या क्या आते हैं, घोष में जो आपके आते हैं कह सकते हैं कि तीसरा, चौथा, पांचवा व्यंजन तो होते हैं, साथ में जो सभी स्वर होते हैं, ठीक है, स्वर भी होते हैं वो आपके घोष में ही आते हैं। साथ में कह सकते हैं कि जो आपके या, र, ला, वा जो अंतास्थ व्यंजन होते हैं ये भी आपके किसमें होते हैं, घोष में ही होते हैं। एक वर्ण और होता है जो हा होता है, ये भी आपके घोष में ही होता है। समझ में आ गया ना? तो इस प्रकार से यहाँ पर जो देख सकते हैं डी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संहार का सही संधि विच्छेद क्या होगा? संहार, संहार बोला गया है और इसे अगर हम तोड़ते हैं तो आपको बनेगा समधनहार। क्या बनेगा? समधनहार बनेगा। ऑप्शन आपके यहाँ पर डी हो जाएगा, समधनहार हो जाएगा। ठीक है, और इसका तात्पर्य होता है विनाश। ठीक है, संपूर्ण विनाश होता है संहार का मतलब। अगला है, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है? कौन सा शब्द तत्सम है?
तो यहाँ पर देखिए तत्सम जो कि शुद्ध संस्कृत के शब्द होते हैं, और यहाँ पर आपका 36 का ऑप्शन आपको जो दिख रहा है कौन सा फर्स्ट नंबर, हमने आपको बताया था रा शब्द जो आपका हो ये ये रहा हो, है ना, या आपके जो संयुक्त वाले होते हैं हमेशा आपके तत्सम में ही होते हैं। तो 36 का ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो चक्र है, ठीक है, चक्र आपका तत्सम है, ठीक है। और अगर बात करें कि जो चांद है, चांद ये तो आपका तद्भव है, लेकिन इसका तत्सम बनता है क्या, चंद्रमा बनता है, चंद्रमा, ठीक है। अगर बात करें छेद, तो छेद का जो तत्सम बनता है वो आपका छिद्र बनता है। क्या बनता है, छिद्र बनता है। और अगर छत की बात करें तो छत का जो आपका तत्सम बनता है वो आपका छत्र बनता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा तद्भव शब्द है। चलिए यहाँ पर बताना है तद्भव शब्द। तो तद्भव शब्द में यहाँ पर सैंतीस नंबर में यहाँ पर देखिए योगी, यौवन और जीर्ण ये तत्सम है, लेकिन जीभ, जीभ जो आपकी है यहाँ पर आपका तद्भव है, है ना। इसका जो तत्सम बनता है क्या बनता है, इसका तत्सम बनता है तो क्या बनता है, इसका तत्सम बनता है जीवा, ठीक है, जीवा बनता है, ठीक है। और हल्का से यहाँ पर माँ करके उड़ा होता है, तो इस प्रकार से इसका तत्सम बन जाता है, ठीक है। चलिए अगला है, निम्न में से प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है। प्रेरणार्थक क्रिया हमने आपको बताया था कि प्रेरणार्थक क्रिया जो होती है वो दो प्रकार की होती है, प्रथम प्रेरणार्थक, द्वितीय प्रेरणार्थक। यहाँ पर आप देख सकते हैं उठना, उड़ना, चलना और दिलाना। दिलाना जो आपका है ये आपकी कैसी है, ये आपकी प्रेरणार्थक क्रिया है, ठीक है। मतलब जिन क्रियाओं से इस बात का बोध हो कि कर्ता स्वयं कार्य ना करे, वो किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित करे, वहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अली और अली शब्द का युग्म सही बताइए। अली मतलब क्या होता है और अली मतलब क्या होता है, सभी एग्जामों में ये प्रश्न पूछा जाता है, है ना। तो यहाँ पर देख सकते हैं अली, और अली मतलब होता है भौरा। क्या होता है अली मतलब भौरा, और अली मतलब होता है सखी। तो यहाँ पर ऑप्शन आप देख सकते हैं जो आपका जवाब आ रहा है कौन सा, डी नंबर, ये आपका यहाँ पर सही होगा। समझ में आ रहा है ना। यहाँ पर इसको मत लगाइएगा क्योंकि अली मतलब होता है भौरा और अली मतलब होता है सखी होता है। समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य है। कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य है। और संयुक्त वाक्य में भी हमने आपको कुछ पहचान बताई थी, पहचान बताया था। तो यहाँ पर देखिए संयुक्त वाक्य में कह रहा है आपसे मैंने उसके को, मैंने लड़के को बुलाया, ये तो संयुक्त वाक्य नहीं होगा। यहाँ पर संयुक्त वाक्य यहाँ पर देख सकते हैं जो उन्हें न नींद आती थी और कॉमा लगा है ना, इसका मतलब और भी कह सकते हैं ना भूख लगती थी। तो यहाँ पर जो वाक्य है वो आपका संयुक्त वाक्य है कौन से, बी वाले में आपका हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जो कॉमा है इसको हम लोग और मान सकते हैं कि उन्हें ना नींद आती थी और ना भूख प्यास लगती थी, है ना। दोनों में जो ना संयोजन जुड़ा है वही आप यहाँ पर बता रहे हैं कि ये आपका है, ठीक है। तो वन लाइनर भी पढ़ लीजिए क्योंकि यहाँ से आपको प्रश्न मिलते हैं। कह रहा है टकसाली भाषा कहते हैं, तो टकसाली भाषा किसे बोलते हैं, संस्कृत निष्ठ भाषा को टकसाली भाषा कहते हैं, ठीक है। हिंदी की मानक भाषा कहा जाता है, तो हिंदी की मानक भाषा बोला जाता है परनिष्ठ भाषा को, ठीक है। परनिष्ठित भाषा को हिंदी की मानक भाषा कहते हैं। अगला है देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ था। बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन आपका है। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग होता था या हुआ था तो आपके किस राज्य में, तो गुजरात राज्य में हुआ था। अगला है भोजपुरी बोली की उत्पत्ति हुई है, भोजपुरी बोली की उत्पत्ति हुई है तो आपके मगधी अपभ्रंश से, ठीक है, मगधी अपभ्रंश से।
अगला क्वेश्चन है कि मैथिली भाषा हिंदी के किस वर्ग के अंतर्गत आती है? मैथिली, तो मैथिली जो आती है आपकी किसमें? आपके बिहारी हिंदी में आती है, ठीक है, बिहारी हिंदी। अगला है पैशाची अपभ्रंश की प्रमुख बोलियां। पैशाची अपभ्रंश की प्रमुख बोलियां हैं लहंदा और आपकी पंजाबी। अगला है बंगला भाषा का विकास किस अपभ्रंश से माना जाता है? तो याद रखिएगा बंगला भाषा का विकास होता है आपके मगधी अपभ्रंश से, ठीक है, मगधी अपभ्रंश से। नेक्स्ट प्रश्न आपका है देवनागरी लिपि जिसे हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या कितनी है? हमने आपको बताया था जब भी आपको बोले तो वहाँ पर आपकी संख्या आपकी ग्यारह होती है। अगला है भारतीय संविधान में हिंदी भाषा में संबंधित जो अनुच्छेद हैं वो आपके कितने हैं? तो याद रखिए भारतीय संविधान जो हिंदी भाषा से संबंधित है, ठीक है, हिंदी भाषा से संबंधित जो आपके आर्टिकल हैं वो आपके तीन सौ तैंतालीस से स्टार्ट होते हैं और तीन सौ इक्यावन तक होते हैं जो हिंदी भाषा से संबंधित आपके हैं। अगला है राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पर राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष दिया है बाल गंगाधर खेर, मतलब कि बाल गंगाधर यहाँ पर खेर है, इन्हें शॉर्टकट में बोल देते हैं बीजी खेर। क्या बोल देते हैं? बीजी खेर बोल देते हैं, याद रखिएगा। अगला है देवनागरी लिपि मूलतः है, तो देवनागरी लिपि जो आपकी है वो आपकी अक्षरात्मक है, ठीक है, अक्षरात्मक। नेक्स्ट प्रश्न है हिंदी भाषा में लिंग होते हैं, तो हिंदी भाषा में दो लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है, हम लोग नपुंसक का प्रयोग यहाँ पर नहीं करते हैं। अगला हिंदी भाषा में वचन कितने होते हैं? तो हिंदी भाषा में वचन भी कितने होते हैं? दो होते हैं आपके, एक वचन और बहुवचन। काफ़ी बच्चे गलतियां कर जाते हैं क्योंकि बचपन में वो संस्कृत पढ़े होते हैं तो बोलते हैं एक वचन बहुवचन, है ना, ऐसे बोल देते हैं, एक वचन द्विवचन बहुवचन बोल देते हैं। लेकिन याद रखिए हिंदी भाषा में वचन कितने होते हैं? दो होते हैं। अभी जो जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था तब ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि जयपुरी बोली को और किस नाम से जाना जाता है? जयपुरी बोली, और जयपुरी बोली को जो जाना जाता है वो किस नाम से? तो आपके ढूंढाही नाम से, ठीक है, ये आपकी राजस्थानी कह सकते हैं, इसे ढूंढाही के नाम से जानते हैं। अगला है मेवाती बोली के किस उपभाषा में आती है? देखिए मेवाती, मेवाती जो आपकी आती है राजस्थानी में, वो भी कौन से? तो राजस्थानी में जो ऊपरी वाली भाषा होती है, उत्तरी वाली राजस्थान, वहाँ पर आपकी होती है मेवाती, ठीक है। अगला है दिल्ली किस बोली के अंतर्गत है? दिल्ली, तो दिल्ली के अंतर्गत जो बोली है वो आपकी खड़ी बोली होती है, जिसे हम लोग कौरवी के नाम से जानते हैं। उत्तर प्रदेश की राजभाषा क्या है? तो उत्तर प्रदेश की प्रथम राजभाषा आपकी कौन है? हिंदी है, और द्वितीय राजभाषा आपकी क्या है? संस्कृत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि हिंदी आकृति की दृष्टि से किस प्रकार की भाषा है? तो हिंदी आकृति की दृष्टि से आपकी शिष्ट योगात्मक भाषा है। अगला प्रश्न है गाजीपुर में बोली जाने वाली प्रमुख बोली, तो गाजीपुर में बोली जाने वाली प्रमुख बोली जो आपकी वो आपकी भोजपुरी है, ठीक है, भोजपुरी। नेक्स्ट प्रश्न है हड़ौती बोली है, हड़ौती, तो भैया हड़ौती जो बोली बोली जाती है आपकी कहाँ पर? अभी हमने बताया राजस्थान में। किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? काशिका, तो ये क्वेश्चन आपका बहुत पूछा जाता है। तो काशिका से ही आपको पता चला है कि आपकी कहाँ पर, ये आपकी काशी अर्थात बनारस में बोली जाती है, ठीक है। अगला है आगरा और मथुरा, और आगरा और मथुरा की बात करेंगे तो यहाँ पर आपकी ब्रज भाषा बोली जाती है, ठीक है, ब्रज क्षेत्र है तो ब्रज भाषा आपका हो जाएगा। अगला है ब्रजबुल के नाम से जानी जाती है, तो ब्रजबुल के नाम से जानी जाती है आपकी कौन? पुरानी बंगला, ठीक है, पुरानी बंगला। अगला है गुरमुखी लिपि में लिखी जाती है, गुरमुखी लिपि में लिखी जाती है।
तो जो पंजाबी है, पंजाबी पंजाबी को हम लोग गुरमुखी लिपि में लिखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि पाली किस धर्म की भाषा है? पाली पाली जो आपकी है किस धर्म की भाषा है? तो आपके बौद्ध धर्म की ये भाषा है। इसमें से उनके द्वारा दिए गए उपदेश या लिखे गए ग्रंथ सभी आपकी पाली भाषा में है। प्राकृत किस धर्म की है? तो प्राकृत ये जैन धर्म की आपकी है। इसके ग्रंथ भी और इनके जो बोली जाने वाली भाषा ये आपकी किसमें थी? आपकी जैन में थी। अगला है, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? तो सर्वप्रथम गठन हुआ था आपके आंध्र प्रदेश का हुआ था, ठीक है। और अगले प्रश्न को आते हैं, प्रश्न कह रहा है आपसे बनारस, गोरखपुर और आजमगढ़। बनारस और गोरखपुर और आजमगढ़ में जो बोली होती है वो आपकी भोजपुरी होती है, ठीक है। आपके इलाहाबाद, लखनऊ, ठीक है, और आपके फैजाबाद, रायबरेली, यहाँ पर बोली जाती है आपकी अवधी, ठीक है। अगला है कि दरभंगा, मुजफ्फरपुर और मुंगेर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर और मुंगेर में जो बोली जाती है वो मैथिली बोली जाती है, ठीक है। अगला है बिलासपुर, रायगढ़ और आपके रायपुर में, राम, रायगढ़ और रायपुर में जो बोली जाती है वो आपकी छत्तीसगढ़ी बोलती हैं, ठीक है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में पढ़ते हैं। अगला है बहुसंख्यक जनता जन समूह के द्वारा प्रयोग की जाने वाली जो भाषा है वह आपकी होती है राष्ट्रभाषा, ठीक है। बहुसंख्यक जनता या जन समूह के द्वारा प्रयोग की जाने वाली भाषा आपकी राष्ट्रभाषा होती है, ठीक है। और भाषा की लघुत्तम इकाई क्या है? तो आपकी शब्द होती है। अब यहाँ पर आपकी राष्ट्रभाषा है, याद रखिएगा कि आपके संविधान में राष्ट्रभाषा नाम नहीं लिया गया है। क्या लिया गया है? आपकी राज्य भाषा नाम लिया गया है, ठीक है। राज्य भाषा का नाम लिया गया है। राज्य भाषा मतलब होता है कि जो कार्य ऑफिस में होते हैं आपकी किस भाषा में, तो आपकी हिंदी में होती है, इस कारण से यहाँ पर आपकी ये राजभाषा हो गई, ठीक है। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।